दोस्तों वेल्कम बैक टू चानल विजडम सीए यहां पर आचुकी है एनॉंस्मेंट इस इस फॉर स्कॉलर्शिप लिखाओ यहां पे स्कीम ओफ फैनिशल असिस्टेंस स्कॉलर्शिप टू स्टूदेंट्स ओफ सीए कोर्स यह नाइटीन टॉन्टी बीस नुवंबर लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ऐसी सारी अनॉंस्मेंट पानी के लिए चैनल वो सब्सक्राइब कर लिजे नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन भी आप जरूर प्रस कर लिजे तो दोस्तों यहां पर लिखाओए अनॉंस्मेंट में दब बोर्ड़ो फ्र और यहां पर एक और चीज है सर्विंग आर्टिकल ट्रेनिंग एस वेल मतलब कि यह जो क्राइटिरिया है आर्टिकल्शिप की यह मस्ट होनी चाहिए तो यह तो रही बात सिये इंटरमेट के लिए अगर हम बात करें सिये फाइनल के लिए तो यह जो एमांट है दिस तो थ आप कर सकते हैं जो यह लंब सम्ट होगा आपको पे किया जाएगा और यह लगबग एक साल का जो भी अप्रस्क्राइट में इसको भेज जाएगा नौ लिखाओ यहां पर नीडी मैं आपको दिखाऊंगा कि जो अप्लिकेशन फॉर्मेट है वो क्या है यहां पर मेरिटोरियस इसको मतलब यह नहीं कि आपको मेरिट लिस्ट में होना ज़रूरी है अगर आप रैंक करें तो ही आपको मिलेगा इसके अलबा अगर हम और भी कुछ बात करें eligibility के लिए तो यहां पर लिखाओ कि the eligibility criteria for obtaining financial assistance from CEASBF जो फंड में आपको बताया था उस फंड के अंडर में तो यहां पर लिखाओ कि valid registration in CE course जो आपका registration है CE course में that should be valid then currently undergoing articles or industrial training as per CEA regulation 1988 तो या तो अभी आप articleship में हों या industrial training आप कर रहे हों this is necessary, this is important then जो third criteria है annual income of parents from all sources must be less than 3 lakh rupees तो सब कुछ मिला करके जितने भी sources है income के सब कुछ मिला करके जो students apply कर रहे हैं उनके parents की income 3 lakh rupees से कम होनी चाहिए तो अगर आप ऐसे student हैं जो कि ये सारे के सारे criteria को fulfill करते हैं और apply करना चाहते हैं तो आपके लिखा हुए students as above who are fulfilling the eligible criteria में apply in the prescribed application form application form में आपको भी दिखाऊंगा उसका जो link है given है इस announcement में तो यहाँ पे लिखा हुए अबर दूली फिले इन और रिखेंग झाम्नेट बड रहे हैं जो थे चर्मेंड और शेयर्मदी और कर्श अट्रेइ्ड प्रेटर्स्ट्थ एखुआज को अच्रेर्मण और रहे हैं जो एठाटर्ड फूर्जट और शो से क्रेटर्श्टार्थ नेजियर्न अप्रश्ड 19 या उससे पहले पहले पहुँच जाना चाहिए इंसिट्यूट में यह address गिवन है यहाँ पर एक चीज और आपको करनी पड़ेगी application format में आप देखेंगे एक आपको signature कराने है recommendation लेनी है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है तो जो भी आपका nearest ICI क ब्रांच है वहाँ पर जाकर क इसकी information आपको लेनी पड़ेगी और वहाँ से recommendation आपको लेनी पड़ेगी अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि कौन-कौन से students eligible होंगे तो यह सब कुछ ICI decide करेगा so the board of trustee will consider each case on merit basis and decide at their अब इसके नीशे आप देखेंगे यहाँ पर जो application form है यहाँ पर भी इसका link given है इस पर आप click करेंगे click करेंगे जो application form है वो open हो जाएगा वो application form आपको fill करना है fill करके आपको भेजना है जो कि उन्हें आपको address पताया यह वाल address इस पर now चलते हैं जो application form है उस पर तो यह application form यहाँ पर आपका जो name है date of birth है age है और articleship का जो आपका registration number है then start date end date full address आपका marital status then father's occupation father's का नाम उनका address यह सारे चीज़ आपको भरनी है then आपको monthly income attach करना है आपको prove यहाँ पर attach करना है monthly income का then इसमें सारी की सारी IP की details है means जो भी आपने IP से सी कर रहे हैं so उसकी जो letter है उसको भी आपको यहाँ पर disclose करना है so अगर आप CE आपने CPT कर रखा है वो जो details है वो आपको भरना है यहाँ पर then CPT अगर आपने कर रखा है तो वहाँ पर percentage marks है so this all things you have to disclose here then अगर हम बात करें कुछ और भी important चीज़े जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो NEFT detailed है तो जो आपका bank का नाम है address of the bank, account number, IFSC code, account holder name और PAN name so यह सारी details आपको fill out करनी है then जो last point है जो सबसे important है यहाँ पर देखेंगे जो अगर आप partnership कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपने principle से एक signature यहाँ पर लेना है उनका name, membership number, correspondence, address और उनका signature यहाँ पर तो यह important है यह बिलकुल आपको करना पड़ेगा इसके बाद जो recommendation है recommendation भी आपको लेनी पड़ेगी तो इसके लिए this is very important कि जो भी आपका nearest ICA का branch है वहाँ पे एक बार contact कर लें और इसके बारे में आपको वहाँ से information मिल जाएगी तो दोस्वों यह है complete announcement and this is the complete detail of CEA Student Penivalent Fund